नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एनसीईआरटी नोट से अरिहंत पब्लिकेशन के भारतीय राजव्यवस्था एवं प्रशासन क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्व ओल्ड और न्यू एनसीईआरटी को दोस्तों इस बुक में कवर किया गया। और ये बुक दोस्तों आप देख सकते हैं कि अरिहंत पब्लिकेशन का है। इस बुक का कहना है कि ओनली एंड ओनली एनसीईआरटी, अगर इसको आप कर लेते हैं तो एनसीईआरटी आपका कम्प्लीटली कवर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ आप देखिएगा, ये बुक आप देख सकते हैं कि यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, एसएससी और रेलवे जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं सभी के लिए दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, क्योंकि इस बुक को एनसीईआरटी पे आधारित बनाया गया, एनसीईआरटी से सोर्स लिया गया है, ठीक है, जो भी कंटेंट है एनसीईआरटी का है। अब दोस्तों इस बुक का एमआरपी देख लेते हैं। तो इस बुक का जो एमआरपी है 165 है, जिसपे आपको ऑनलाइन ऑफलाइन डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों आगे देखेंगे नंबर ऑफ पेज, तो नंबर ऑफ पेज आपको 166 आपको देखने को मिल जाएंगे, 166 पेज आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये बुक आपको दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। अब दोस्तों यहाँ देखिएगा, यहाँ पहले पेज पे देख सकते हैं कि एनसीईआरटी नोट से भारतीय राजव्यवस्था एवं प्रशासन क्लास सिक्स से ट्वेल्व ओल्ड और न्यू एनसीईआरटी को कवर किया गया और 2022 का एडिशन है। आगे दोस्तों देखिएगा, इस बुक के लेखक देख सकते हैं अजीत कुमार। अजीत कुमार इस बुक के लेखक हैं और ये बुक दोस्तों सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है, ठीक है। बुक का प्रिंटिंग क्वालिटी आप देख रहे होंगे, बुक का प्रिंटिंग क्वालिटी कितना अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। विषय सूची को हम देख लेते हैं। तो विषय सूची में आप देखेंगे, सबसे पहले विषय सूची में आपको देखने को मिलेगा संवैधानिक विकास आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, संवैधानिक विकास आपको देखने को मिलेगा विषय सूची में। उसके बाद आपको भारतीय भारतीय संविधान का निर्माण, उसके बाद भारतीय संविधान प्रस्तावना एवं विशेषता, उसके बाद संघीय क्षेत्र और एवं राज्यों का पुनर्गठन, नागरिकता, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, संघ की कार्यपालिका, संघ की वह संघ की व्यवस्थित, जो भी लिखा है आप देख लीजिएगा, मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, राज्य की कार्यपालिका, ठीक है। आगे दोस्तों देखिएगा राज्य व्यवस्था मान लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिएगा न्यायपालिका, संघवाद एवं केंद्र राज्य संबंध, आपात उपबंध, लोक सेवाएं, राज्य भाषा, उसके बाद कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध, ठीक है। आगे दोस्तों देखिएगा स्थानीय स्वशासन, निर्वाचन प्रणाली एवं दलीय व्यवस्था, कुछ राज्यों से संबंधित विशेष प्रावधान एवं क्षेत्रीय आकांक्षा आकांक्षाएं, संवैधानिक एवं गैर संवैधानिक निकाय, ठीक है ना। आगे दोस्तों देखते हैं हम, आगे है यहाँ पे देखिएगा संविधान संशोधन, राजनीति की प्रमुख अवधारणाएं एवं सिद्धांत और मिसलेनियस आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिएगा परिशिष्ट हो जाएगा, परिशिष्ट आखिरी में आपको देखने को मिलेगा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होंगे उससे रिलेटेड है। अब दोस्तों देखिएगा संवैधानिक विकास, यहाँ सोर्स जो आप देखिएगा ना, यहाँ पे क्लास 11 ओल्ड NCERT चैप्टर 1 भारतीय संवैधानिक विकास के महत्वपूर्ण मोड़, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे से ये सोर्स आपको देखने को मिल जाएगा। और जो थ्योरी है बहुत ही ज़्यादा अच्छा थ्योरी है। जैसे देखिएगा मैं एक लाइन बोल के बताता हूँ, भारत में संवैधानिक विकास की प्रक्रिया ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के साथ आरंभ हुई थी और 1600 ईस्वी में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने इंग्लैंड स्थाप इंग्लैंड में स्थापित ईस्ट इंडिया कंपनी को एक चार्टर द्वारा भारत के साथ व्यापार करने का अधिकार प्रदान किया था। तो देख सकते हैं जहाँ पे इम्पोर्टेंट है वहाँ पे क्या किया गया है, हाईलाइटेड कर दिया गया है, ठीक है। तो बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, देख सकते हैं कलरफुल बुक है और प्रिंटिंग क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पेपर क्वालिटी भी अच्छा है। कंटेंट आप देख सकते हैं कि यहाँ क्लियर मेंशन किया गया है कि ये कौन से चैप्टर, चैप्टर से कौन से क्लास से लिया गया है ये कंटेंट है, हर एक चीज़ को बताया गया है, ठीक है। टॉपिक के अच्छे से तरीके से टॉपिक को डिवाइड किया गया है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट नोट्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे अगस्त प्रस्ताव क्या होता है उससे रिलेटेड जानकारी, हर एक चीज़ को, जैसे ये पूछा जाता है 1909 का भारत परिषद अधिनियम क्या था, ये पूछा जाता है यहाँ से क्वेश्चन, तो ये भी देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हर एक पॉइंट को कवर किया गया है। टेबल आप दोस्तों देख सकते हैं कि अंतरिम सरकार किस तरह का था, तो ये आपको बताया गया है टेबल के माध्यम से। उसके बाद जो टॉपिक है केवल देखिए पहला अध्याय केवल छः पेज में ख़त्म हो जाएगा, तो बहुत लंबा खींचा नहीं गया है। भारतीय संविधान का निर्माण, यहाँ देखिएगा संविधान का निर्माण ये कौन से कहाँ से लिया गया है, सोर्स आपको बताया गया कि एनसीईआरटी के कौन से क्लास से कौन से चैप्टर से लिया गया है। संविधान को समझाया गया समझाया गया, संविधान के कार्य को समझाया गया, संविधान निर्माण को समझाया गया है। और जो मेन टॉपिक है वो रेड कलर से, जो उसके अंदर जो टॉपिक है वो देख सकते हैं ब्लैक कलर से इन्होंने दिया हुआ है। प्रारूप समिति को समझाया हुआ है, उद्देश्य प्रस्ताव के प्रमुख बिंदु को समझाया हुआ है, हर एक चीज़ को दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से समझाया गया है, ठीक है। यहाँ देखिएगा संविधान सभा से संबंधित प्रमुख व्यक्तियों को बताया गया, उनके बारे में बताया गया कि उन्होंने क्या-क्या उपलब्धियां हासिल किया अपने जीवन काल में, हर एक चीज़ को समझाया गया। भारतीय संविधान प्रस्तावना एवं विशेषता, हर एक चीज़ आप देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ प्रस्ताव, यहाँ देखिएगा प्रस्तावना को कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। और ये खास बात है कि सेम बुक आपको इंग्लिश में देखने को मिल जाएगा, कुछ भी आपको अलग देखने को नहीं मिलेगा, यही बुक आपको इंग्लिश में देखने को मिलेगा। यहाँ नोट आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं टेबल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बुक में दोस्तों कोई भी कमी नहीं है, बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, ठीक है। आप हर एक अध्याय देख सकते हैं, बहुत लंबा अध्याय आपको देखने को नहीं मिलेगा। इंपॉर्टेंट टेबल जो है बहुत ज़्यादा क्लियर है, इंपॉर्टेंट नोट्स भी आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर देखने को मिलने वाले हैं। चलिए हम आखिरी में चलते हैं। भारत के राष्ट्रीय दल के जो प्रमुख राष्ट्रीय दल है उनका चिन्ह दिया हुआ है, कौन सा चिन्ह है कौन से पार्टी का है ये इसमें दिया हुआ है। जैसे कमल कमल छाप होता है भारतीय जनता पार्टी, हाथ हाथ छाप होता है कांग्रेस का। तो जो इम्पोर्टेंट पार्टी है, नेशनल पार्टी है, उनका चिन्ह है यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। आगे दोस्तों देखते हैं। आगे दोस्तों यहाँ आगे जब देखेंगे आप, लास्ट में मैं आपको दिखाता हूँ, हर एक चैप्टर को इसी तरह दिया हुआ है। मिसलेनियस देख, देख सकते हैं, मिसलेनियस में क्या कवर किया गया है, भारत की विदेश नीति, अर्थ एवं परिचय, आंतरिक वातावरण, तो ये मिसलेनियस का पार्ट है। अंतर्राष्ट्रीय शांति हो गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए अंतिम में जो दिया था परिशिष्ट, ये हर एक बुक में आपको देखने को मिलेगा और इसमें कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आपको देखने को मिलेंगे। भारतीय संविधान एक दृष्टि में, स्टैटिक जीके टाइप का आप बोल सकते हैं। संविधान को एक दृष्टि में बताया गया, जितने भी भाग है, आर्टिकल है और विषय है, उनको समझाया गया है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद भारतीय संविधान के इम्पोर्टेंट आर्टिकल को यहाँ बताया गया है कि कौन-कौन से आर्टिकल, जैसे राइट टू एजुकेशन होता है, जीने का अधिकार होता है, आर्टिकल 21 होता है, आर्टिकल 21 ए हो गया, ये कुछ इंपॉर्टेंट अधिकार है, ठीक है। तो वो समझाने का इन्होंने कोशिश किया है, जो इम्पोर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो यहाँ पे बताया गया है। जैसे देखिएगा आर्टिकल 124 है, उच्चतम न्यायालय की स्थापना एवं संरचना। आर्टिकल 324 में देखिएगा निर्वाचन आयोग, बार बार पूछा जाता है। अनुसूचियों, जो इंपॉर्टेंट अनुसूची है ना, उसको समझाया गया है, ठीक है। सारे अनुसूची को बता दिया गया, जितने भी अनुसूची है वो समझाया गया। 12 अनुसूची है तो 12 अनुसूची में क्या क्या है वो समझाया गया। महत्वपूर्ण संशोधन जो हुआ है अभी तक संविधान में वो समझाया गया है यहाँ पे, ठीक है, डिटेल में आपको समझाया गया है। आगे दोस्तों हम देखेंगे तो सर्वोच्च न्यायालय के महत्वपूर्ण संवैधानिक निर्माण, ठीक है। उसके बाद भारतीय संविधान के संदर्भ में टिप्पणी, जो स्टेटमेंट है नेहरू जी ने क्या बोला था, तो राष्ट्र के स्वप्न एवं तथा आकांक्षाओं को लिखित और मुद्रित रूप देने का एक महान साहसिक कार्य आरंभ किया गया, ठीक है, तो ये समझाया गया। भारतीय संविधान से निर्माण से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट डेट है वो समझाया गया है, ठीक है। तो ये सब आप देख सकते हैं जहाँ एग्जाम में पूछे जाते हैं ये सब। उसके बाद दोस्तों देखिएगा शब्दावली, शब्दावली में आप जब देखेंगे यहाँ पे तो नागरिक सेवाएं क्या होती है, हर एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट शब्दावली है वो समझाया गया है। और यहाँ से डायरेक्ट में यूपीएससी में या स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हैं कि हर एक चीज़ को समझाया गया, एक्सप्लेन किया गया और बहुत ही अच्छे तरीके से। पूंजीवाद क्या होता है, मानव अधिकार क्या होता है, रंगभेद क्या होता है और सांस्कृतिक बहुलवाद क्या होता है, तो हर एक चीज़ आप देख सकते हैं। मतदाता निर्वाचन मंडल क्या होता है, विधि शासन क्या होता है, हर एक चीज़ को समझाया गया है ताकि आप राजव्यवस्था को अच्छे तरीके से समझ सकें। तो बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है, हर एक पॉइंट को कवर किया गया है। पतला सा बुक है, बहुत ज़्यादा बुक नहीं है, बुक को लेंदी नहीं बनाया गया, बुक को सिंपल बनाया गया है, ठीक है। तो इस बुक को दोस्तों आप परचेज कर सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। अगर आपको इंग्लिश में चाहिए तो भी मैंने लिंक दे दिया है, हिंदी का तो दिया ही है मैंने। आप इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा है। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.